Hello everybody and welcome to my e-lesson. मैं हूं आपका गुरु और आज के इस वीडियो में हम आपको एडवांस्ड हेडर सेक्शन के बारे में बताएंगे। ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आ, क्या होगा देखते हैं आज इसमें। डिफरेंट फर्स्ट पेज और different order even numbers. Different first page को भी हम कवर करते हैं। देखो सबसे पहले ये फर्स्ट पेज है डॉक्यूमेंट का, यहाँ पे भी दिख रहा है पेज वन ऑफ एट, राइट। इसमें ये एक हेडर दिख रहा है। अब यूजुअली मेरे फर्स्ट पेज पे मैं हेडर्स नहीं चाहूँगा, क्योंकि यूजुअली क्या होता है यहाँ पर, आ, यहाँ पे आप अपना इंट्रोडक्शंस लिख रहे होते हैं, टाइटल लिख रहे होते हैं, डॉक्यूमेंट के बारे में लिख रहे होते हैं कि भाई क्या चीज़ है ये। यूजुअली आप नहीं चाहेंगे, करेक्ट। सो इसको कैसे हटा सकते हैं हम? बड़ा ही आसान है। आपने मेरे पुराने दो वीडियोस इसमें देखे होंगे कि हेडर्स बनते कैसे हैं और एडिट कैसे होते हैं। नहीं देखे तो ज़रूर देखो। और अब इसको आते हैं कि डिफरेंट फर्स्ट पेज कैसे लेके आते हैं। तो ये हमने क्रिएट तो पहले करना सीख लिया था, और जैसे हम इस पर डबल क्लिक करेंगे ये एडिट करने के लिए हेडर ओपन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे डिज़ाइन सेक्शन ओपन होता है और यहाँ पे देख रहे हैं आप डिफरेंट फर्स्ट पेज, इस पे आप चेक कर दीजिए। जैसे ही आप चेक करेंगे यहाँ पे जो भी टेक्स्ट था वो गायब हो जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि हेडर खत्म हो गया यहाँ से, हेडर डिलीट हो गया। हेडर डिलीट नहीं हुआ, ये टेक्स्ट हट गया यहाँ से, बस हेडर अपनी जगह है और वो दिखना आपको लेकिन फर्स्ट पेज से बंद हो जाएगा। है बड़ा आसानी। Now different odd and even pages. अब कई बार आप चाहेंगे कि जो आपके ऑड पेजेस हों, यानी कि वन थ्री फाइव सेवन नाइन, ये जो हों, ये इस तरह के नंबर जो है, ये इन पे कुछ ऑड हेडर्स रहें, और जो इवन नंबर्स हैं two four six eight ten and so on, इन पे डिफरेंट हेडर्स रहें। देखिए मैंने यहाँ पे करके दिखाया हुआ है, मैं आपको शो करता हूँ। ये इवन पेज का हेडर बनाया, यहाँ पे टेक्स्ट लेफ्ट में है, सेंटर में मैंने कुछ कंटेंट लिखा है कि भाई यहाँ पर आप फुल MS Excel का, MS Word का कोर्स देख सकते हैं, और पेज नंबर देखिए यहाँ पे राइट साइड में है, करेक्ट। ये इवन पेज है, पेज नंबर टू। अब हम पेज थ्री पे आ रहे हैं। यहाँ पे देखिए पेज नंबर लेफ्ट पर है, बीच में मैंने टेक्स्ट लिखा है फुल MS Word course, और यहाँ पे राइट में मैंने लिखा है ऑड पेज। ये ऑटोमेटिकली हो जाता है। ये देखिए फोर पेज इवन है, फाइव ऑड है, सिक्स इवन है, सेवन ऑड है, अपने आप हो रहा है। अब मैंने इस आठ पेज तक यहाँ पे क्रिएट कर रखे थे टेस्ट करने के लिए। अब मैं नाइन्थ पेज ऐड करूंगा। देखिए यहाँ पे कितना दिख रहा है, पेज एट ऑफ एट, करेक्ट। अब हम नाइन्थ पेज ऐड करते हैं।
और ये देखिए पेज नाइन ऐड हो गया, ऑटोमेटिकली पेज नंबर आ गया, यहाँ पे ऑड पेज लिखा हुआ आ गया। कैसे करा हमने, आइए देख लेते हैं इसको भी। बड़ा ही आसान है। आप अगेन हेडर्स पे जाएं, किसी भी एक पेज के हेडर पे चले जाएं, उस पर क्लिक करें, डबल क्लिक, और ये आपको पूछेगा। यहाँ पे मैंने इसको पहले हटा दिया, अब इसको यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, different odd and even pages. अब ये जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर चेक करेंगे इसको, ये आपको ऑप्शन दे देगा Even page header आपको दिखना शुरू हो जाएगा। आप इसके हिसाब से इसको फॉर्मेट कर लीजिए। फुटर भी सेम वैसे हो जाता है, Even page footer आ जाता है, इसको भी आप अलग से फॉर्मेट कर सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे आ गया ऑड पेज हेडर, इसको आप अपने हिसाब से फॉर्मेट कर लीजिए। एक ऑड पेज हेडर, एक Even page header अगर आपने फॉर्मेट कर दिया तो बाकी सारे ऑड पेजेस या सारे Even pages भी वैसे ही फॉर्मेट हो जाएंगे। है ना आसान? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, जो मैं उम्मीद करता हूं कि जरूर आया होगा, तो जरूर इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगले वीडियो का इंतजार कीजिए जिसमें मैं आपको और बेहतरीन चीजें बताने वाला हूं। सो, अगले वीडियो तक के लिए this is your guru now signing off for the day. अरे भाई रुक जाओ, ये जो वीडियो है इसको प्रैक्टिस तो कर लो। आ, इसकी फाइल जो है डिस्क्रिप्शन में देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में देखिएगा नीचे आ, फाइल का मैंने डाउनलोड लिंक दिया हुआ है, वहां पे आप जाके इस फाइल को फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और साथ में प्रैक्टिस करो आप भी, ठीक है, और, और Even फोटो बनाओ। सो, अब अगले वीडियो तक के लिए this is your guru signing off for the day. Have a wonderful day ahead, happy learning.